तो नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, कैसे हो आप सब लोग? तो सुबह की शुरुआत के साथ हमारा नया ब्लॉग स्टार्ट हो चुका है और आज है दिन सोमवार और सोमवार के साथ हमारा ब्लॉग्स की शुरुआत हम कर रहे हैं। तो आज से जैसे कि स्कूल स्टार्ट हो गए हैं, आज है एक तारीख, तो एक तारीख से आपको पता ही है एक टेंशन स्टार्ट हो गई है कि भैया बच्चा स्कूल जाने वाला है, ना देर तक सो सकते हैं ना अपने टाइम, मतलब सब कुछ बिल्कुल टाइम के हिसाब से करना पड़ता है, क्योंकि स्कूल जो जाना है बच्चे को साढ़े सात बजे तक दक्षु की गाड़ी आ जानी है, तो साढ़े सात बजे से पहले खाना भी तैयार करना है, दक्षु को भी तैयार करना है और उसके बाद खेत भी जाना है। तो दक्षु आज तो बहुत ज़्यादा खुश है कि भैया पहला दिन है स्कूल का और ख़ुद ही बोल रही है कि मम्मा दो दिन के बाद बिल्कुल भी मन नहीं करेगा। तो और पता है इसके कपड़े भी ना एक महीने में छोटे हो गए हैं, पहले तो ठीक थे, अब पैंट उसकी छोटी सी हो गई है, पता है तो कह रही है एक महीने में मम्मा मैं बहुत बड़ी हो गई हूँ, छः साल की हूँ पर मैं बहुत बड़ी हो गई हूँ। तो फिर अब कपड़े भी लेने जाना पड़ेगा, क्योंकि जो बच्चे होते हैं ना उनकी हाइट हाइट बहुत जल्दी बढ़ती है, तो बहुत जल्दी कपड़े वपड़े छोटे होते रहते हैं। तो बहुत ज़्यादा स्पीड में आज काम करना पड़ा क्योंकि आज फर्स्ट डे था, तो बिल्कुल मतलब काम का कोई routine नहीं था कि इसके बाद ये करूँगी, समय कितना लग जाएगा। और पहले तो ऐसा होता है कि routine बन जाता है कि इतने टाइम पे खाना बनाऊँगी, इतने टाइम पे तैयार करूँगी, इतने टाइम में नहलाऊँगी, तो समय उसी टाइम से ढल जाता है। पर आज का थोड़ी ऐसे ही था, मतलब आइडिया नहीं था बिल्कुल कि कब गाड़ी आएगी कब क्या है, तो बिल्कुल जल्दी जल्दी से काम ख़त्म करके दच्चू को स्कूल भेज दिया। और खाना नहीं बनाया मैंने, बस दच्चू का नाश्ता ही बनाया। मैंने कहा बाद में बनाऊंगी, दक्षू के पापा चले गए थे ड्यूटी, जब वो ड्यूटी से आएंगे तो गरम गरम खाना भी खा लेंगे। और यहाँ फिर मैं बाग में आ गई थी, मैं आई थी अरबी के पत्ते लेने के लिए, और देखा तो यहाँ हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा जंगल हो गया है। तो मैंने कहा चलो थोड़ा सा जंगल साफ़ कर लेती हूँ, उसके बाद पत्ते ले जाऊँगी, उसके बाद कॉफ़ी बना के खाएंगे दाल में डाल के। थोड़े से ही जंगल निकाले और जंगल बाद में निकालने आऊँगी मैं यहाँ पे। तो काम की कमी नहीं है, घर पे रहो तो काम, बाग में आओ तो काम। और आठ बजे से ही बहुत ज़्यादा धूप हो गई है। और दक्षु के पापा ऊपर तो आजकल बहुत दया भी आने लगी, लगातार तीन दिन हो गए हैं नाइट डे नाइट जागते हुए उनको। आज फिर अब आएंगे सुबह, तो इस बार क्या पर अब आज को छुट्टी करानी पड़ेगी सोने के लिए, नहीं तो आज भी ड्यूटी जाएंगे तो नहीं हो पाएगा बिल्कुल, क्योंकि जागना बहुत मुश्किल होता है। उसके बाद खेत सुबह सुबह आए वो ड्यूटी से, मैंने कहा खेत चलते हैं मछली डालने के लिए, क्योंकि दवाई नहीं डाली थी, कल लेके नहीं गए थे, तो उनकी हालत थोड़ा बहुत ज़्यादा ख़राब लग रही थी। तो उनसे मैंने कहा आप रुको मैं ही डाल देती हूँ, क्योंकि इसमें डालना कुछ होता ही नहीं है, बस थोड़ा ऐसे ही दवाई ये तो कोई भी डाल सकता है। तो मैंने कहा चलो मैं ही डाल देती हूँ, इतना हार्ड काम नहीं है, तो ये काम तो नॉर्मली होते हैं तो कोई भी कर सकता है। तो मैंने कहा आप अभी आए हो और उनके तो शकल ही सी लग रहा था कि बिल्कुल बहुत थकान सी लग रही थी, क्योंकि उस दिन दिन में पूरे दिन खेत में रहे और फिर रात में जागना हुआ, फिर दिन में घर में काम, तो बिल्कुल उनकी बहुत थकान सी हो गई है उनको। तो थोड़ा थोड़ा काम हम भी उनको करा देते हैं, मतलब हाथ बटा देते हैं। और अरबी के पत्ते मैं लेके आई, उसके बाद दाल बनाने वाले हैं। और पत्ते ना आजकल थोड़ा ख़राब हो रहे हैं, बारिश की वजह से ख़राब हो रहे हैं शायद। तो दक्षु के पापा को बहुत ज़्यादा पसंद है दाल के साथ कॉफ़ी खाना, और इसमें दो आलू डाल दो तो बिल्कुल सब्ज़ी दाल और एक ही साथ बन जाती है और टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसका। और बस तड़का इसका अलग से लगा दीजिए, खूब मस्त वाला, टमाटर वाला, प्याज वाला, जीरा वाला, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो किस किस को कॉफ़ी पसंद है? <clears throat> हम तो इसे कॉफ़ी बोलते हैं, कॉफ़ी किताब वाली कॉफ़ी नहीं, बस खाने वाली कॉफ़ी। तो पत्ते का साग भी अच्छा लगता है, साग तो अभी हमने नहीं खाया है, अभी कॉफ़ी खाया क्योंकि पत्ते भी ज़्यादा नहीं है और ये कॉफ़ी के लिए पत्ते बहुत कम लगते हैं, इसलिए हम कॉफ़ी ज़्यादा खाते हैं। और यहाँ लग गई है हमारी सीटी।
कहाँ जाली है?
मैं तो कहीं नहीं जा रही हूँ।
जाली है।
काम तो हमारे ख़त्म नहीं हो पाए, पर दच्छू की छुट्टी हो गई। बहुत जल्दीबाजी में खेत गए, घर का फिर खाना पीना बनाया। दच्छू के स्कूल का टाइम भी हो गया, साढ़े बारह बजे दच्छू की छुट्टी होती है और एक ही डेढ़ बज जाता है घर आते खाते। अब इसका होमवर्क कराओ, इसके कपड़े खोलो, इसको खाना खिलाओ, फिर यही काम हो जाता है। तो स्कूल ना जब खुलता है ना तो क्या ही बताऊँ मैं, बहुत ज़्यादा काम हो जाता है। फिर स्कूल से आई, मम्मा भूख लगी, मम्मा भूख लगी, मम्मा भूख लगी है, जिद कर दी उसने, कुछ खाना है जो जल्दी बन जाए वो खाना है। बहुत लेट लगाते हैं कुछ बनाते, तो मैंने कहा चलो झटपट वाला कुछ बना देते हैं। तो जो आलू थे, तीन आलू मैंने छीले और तीन आलू को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है, जो पतला पतला जिसमें कद्दूकस होता है उसमें अच्छे से कर लिया है। तो और इसमें डाल दिया मैंने एक दो चम्मच मैदा और काली मिर्च पाउडर और नमक, और वैसे तीन ही चीज़ डाल देते हैं बच्चों के लिए, फिर भी चल जाना है। पर इसमें मैंने जो धनिया और हल्की सी लाल मिर्च वो डाल दी और इसको मिक्स कर लिया। तो दक्षु बहुत परेशान थी और उसे बहुत ज़्यादा भूख लगी थी और खाना खाने का उसका मन नहीं था, तो मैंने कहा चलो यही बना दे। तो बहुत जल्दी बन जाता है और अच्छा भी लगता है, क्योंकि मतलब हल्का फुल्का अब ऑयली तो होता ही है, पर एक दो तीन चार पकौड़े खाने से कुछ नहीं होता है। तो मैदे और आलू का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो इससे क्या होता है, लच्छेदार पकौड़े बनते हैं। तो इसको मैंने हाथ से ऐसे गोल गोल करा और इसको कर लेते हैं अच्छे से फ्राई।
तो पकौड़े मैंने बना लिए हैं, मतलब बन रहे हैं और धीरे धीरे सारे पकौड़े बना लूँ। ज़्यादा नहीं है, बस तीन आलू के ही पकौड़े हैं। तीन aalu k pakode तो थोड़े से ही होते हैं और जल्दी भी बन जाते हैं, पर बच्चे के लिए तो बच्चे को तो आपको पता ही ज़्यादा खाना ही नहीं होता है, बस थोड़ा सा ही खाना होता है, बस उनकी इच्छाएँ भर जाएँ। और दक्षु के पापा तो खेत में हैं और इसके बाद कटहल कटहल की सब्ज़ी बनाऊंगी आज, उससे छीलने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो पकौड़े बनाने के बाद अपना कटहल छील लूँगी, क्योंकि उसमें ना छो, छोटा सा ही है पर टाइमिंग ज़्यादा लगती है उसमें कि कटहल के रेसे निकालो कि उसका छिलका निकालो, तो वो करूँगी। और यहाँ हमारे पकौड़े बन गए हैं, तो इसमें क्या होता है बहुत जल्दी तल जाते हैं और लच्छेदार होते हैं और बहुत कुरकुरे से बनते हैं। इसके ऊपर काला नमक डाल के खाओ, बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं और बहुत जल्दी ही बन जाते हैं। ना इसमें प्याज डालने की ज़रूरत होती है और ज़्यादा मटेरियल नहीं। और वैसे पकौड़े बनाते हैं उसमें प्याज डालो, पालक डालो, बहुत ज़्यादा। और ये है कि सिंपल से कुरकुरे से ही बनते हैं, इसका मैदा का स्वाद बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ऐसे ही सारे पकौड़े हम बना लेंगे और उसके बाद जाएंगे खेत, क्योंकि मछेटी डालनी है। और सुबह से फ़ोन कर रही हूँ कि अब काम हो जाएगा, अब काम हो जाएगा, पर ज़्यादा बहुत ज़्यादा टाइम लग जा रहा है। और सोच रही थी थोड़ा सो लेते वो, फिर फिर भी शाम को ही सो पाएंगे, आज रात को ही सो पाएंगे क्योंकि शाम को ही आएंगे। तो मछेटी डालनी थी तो मैंने कहा मैं ही डाल दूँगी, क्योंकि उनके हाल हैं बेहाल। और यहाँ हमारे पकौड़े बनके तैयार हैं।
हेलो दोस्तों, तो अभी बज रहे हैं शाम के साढ़े छः।
हमें हेलो दोस्तों से शुरुआत नहीं करते हेलो गाइस से।
ओ हेलो दोस्तों से नहीं, हेलो गाइस से।
हेलो गाइस ऐसे करें।
नया नए ज़माने के मॉडल के लोग हैं तो हेलो गाइस। हाँ तो हम
होले हेलो गाइस से शुरू कर चल।
ठीक है, हेलो गाइस। तो अभी समय हो गया है शाम के छः नहीं साढ़े छः, और हम आ गए हैं अभी खेत मछेटी डालने के लिए, है ना।
हाँ कहो। हाँ ये देखो छेन बाई बोतल से डालते हैं अपन।
हाँ तो शाम खाना नहीं बनाना है। दक्षु के पापा लोग तो खेत में ही थे, तो हम पहुंच गए हैं अपने खेत। ये हमारा खेत आ गया है,
देख ले।
नदी के साइड वाला। किधर से, उधर से आओ, इधर तो कीचड़ है।
हाँ उधर से नहीं जाओगे तो हम कीचड़ में बच जाएंगे।
तो सारे लोगों के तो जहाँ तक है धान लगी गए हैं, एक एक ही खेत बचा है ये, और इसके आसपास सभी के खेत लग गए हैं। मैंने कहा खाना बनाऊंगी आज, बनाऊंगी शाम को
आस पास खेत लग गया था हमने हम भी मेरे मेर आए।
मेर मेर।
हाँ।
चलो तो दच्चू के खुल गया आज से स्कूल। दच्चू स्कूल में मजा आया?
हाँ
हाँ हाँ, तो दच्चू तो आज बहुत खुश होके गई स्कूल, और इसके बाद पता नहीं कैसे जाएगी। फिर कह रही दो दिन के बाद अच्छा नहीं लगेगा, और अभी तो आ गए हैं।
तो पहुँच गए भैया खेत हम अपने। ये हमारा लास्ट खेत बचा है, फिर बस पौध की क्यारी बची है। इसके बाद पौध की क्यारी लगाएंगे और फाइनली हमारी रोपाई हो जाएगी।
नीला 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 होता ये बात हो मम्मी मम्मी कहाँ से जाए?
यहाँ से की साइड से
मम्मी
हिलाना मत ज़्यादा, हाँ बेटा, ठीक है।
अम्मी साइड में क्यों चल रही है?
ये मेरी मम्मा।
हेलो गाइस, ये मेरी मम्मी है, मछेती डाल रही है खेत में, मतलब कि नदी वाले खेत में आए हैं हम, उसी में डाल रही है। खा जाऊं
और हालत हो गई है ख़राब, मछेटी डाल देते डाल दे, खेत ऐसा हाँ खा जा।
मम्मी खा जाऊं मम्मी खा जाऊं
खेत की ऐसी हालत हो गई है ना, मतलब कि मिट-, मिट-, मटियार खेत है तो बिल्कुल पैर फिसले जा रहे हैं। तो दो क्यारी में मछेटी डाल दी है, एक क्यारी बची है और हालत मेरी तो बहुत गंभीर हो गई, नौटंकी बाज। और सोचे थे कपड़े वपड़े गंदे नहीं होंगे, देख सकते हैं पैरों वैरों की हालत सारी ख़राब हो गई और बिल्कुल अंधे
अभी देखना मेरी मूछ।
मूछ। ओहो थक गए भैया। तो क्योंकि पापा डाल रहे थे मचेटी तो मैंने कहा मैं ही डाल देती हूँ, क्योंकि वो उनके थोड़ा अंगूठी में भी चोट लग गई है और उनको इंजन का सामान भी समेटना है, तो तभी वो वो कर रहे थे, तो मैंने कहा चलो मैं ही डाल देती हूँ और जाके ही खाना बनाएंगे। और दो ही क्यारी में हो गई हालत है बहुत ज़्यादा ख़राब। तो ये क्या बताएं हैं दच्छू, चल यहाँ दच्छू बैठ और मैं मछली डालने जा रही हूँ, ठीक है। फ़ोन पकड़ना मेरा, ठीक है।
ठीक है।
फ़ोन कहाँ रख दूँ।
तेरा
तो हम आ गए हैं घर और दच्छू की बातें सुनते जा रहे हैं और बिल्कुल शाम हो गई।
गिर गई फिर चोट लग गई।
सड़क कैसी हो गई दच्छू? हैं?
ये भारे मन से दिल धड़का।
<laughs> दच्छू गाना गाते हुए जा रही है और हमारे यहाँ की रोड देख सकते हैं, ये खेत आने वाली रोड ना बड़ी बेकार हो जाती है। और यहाँ पे पानी जब आता है ना, जब बारिश हो जाती है तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक रास्ता हो जाती है, मतलब चलने लायक भी नहीं होती। चलना फिर अंधेरा हो रहा है, अभी खाना पकाना है,
डर लग रहा है।
और दच्छू की मस्तियाँ यहाँ पे स्टार्ट हो गई हैं और घर जाके बनाना है खाना।
डर लग रहा है, डर लग रहा है, फटाफट चल।
तो चलते हैं अभी घर और अपना ब्लॉग यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलेंगे कल नए ब्लॉग के साथ, तभी के लिए नमस्ते, राधे राधे।